श्री गनेशा या नमाहा नमस्कार दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्थिती लेकर आती है इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज़ तरह के परिणाम ला रहे हैं। परिणाम ला रहे हैं। प्यार जताने के लिए समय अनुकुल नहीं है। अपने परिवार से शादी के लिए अनुमती लेनी हैं। तो ये दिन ठीक नहीं रहेगा। थोड़ा सचेत रहे, शान्त रहे। जीवन को एंजॉय करने की कोशिश करते रहे। अगर स्वास्त की बात करें। तो स्वास्त के लिए समय अनुकुल नहीं है, कोई बड़ी परिशानी तो नहीं होगी। जो लोग पहले से बीमार हैं, उन्हें सेहत का ख्याल रखना होगा। सेहत से संबंदी चोटी मोटी परिशानिया इस समय में सता सकती है। दोस्तो इस दिन परिशानिया, नुक्सान या स्वास्ते से जुड़ी परिशानिया आपको सताए, तो मंदिर जाकर भगवान का दर्शन जरूर करें, और एक रुपे का सिक्का मंदिर के मुख्य गुलक में जरूर डालें। आपके अच्छे के लिए भगवान से प्रार्थना करना ना भूले। और इस दिन चंदनिया के सरकातिलग अपने माथे पर जरूर लगाए। इस दिन हरे रंग का इस्तिमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा और पांच अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है। दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है। कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है के आपके राशी पल परिणाम में बदलाव दिख सकता है। इसलिए राशी फल को एक मार्गदर्शन के तोर पर लिया जाए तो जादा चरहेगा। दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है। तो वीडियो आगे जरूर देखे। व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है। अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है। परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक् रेक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है। दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीज़े होती है, जो हमारे भागय को प्रभावित करती है, हमारे जीवन को प्रभावित करती है। और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती, वह चीजे हमारे चारों तरफ एक अजीब सा घेरा बना कर रखती है, परन्तु हम उसको नहीं देख पाते, इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारतमकता फैलती है, जिसकी वज़े स हमें भारे नुकसान उठाना पड़ता है, हम पूरी तरह से कंगाल हो सकते हैं, दोस्तो काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है, कहीं से भी बाहर से आती है, कहीं भी जूते चपल फेक देते हैं, कहीं पर भी उतार देते हैं, कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के मे जूतेया चपपल डायरेक्ली उतार देते हैं, दोस्तो ध्यान रखे, जूते चपपल हमेशा साप सूत्रे रखे, और उनको उनकी जगये पर रखे, उनके लिए एक स्थान बनाएं, उस स्थान पर रखे, अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है, तो बहुत ही अच्छी ब बात का ध्यान जरूर रखे साथ ही दोस्तों एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के च्छत के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के च्छत के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के च्छत के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है क्योंकि ये चीजे हमें कही ना कही हमारी जीवन में पीछे रखेगी इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरे से साप रखें पूरी तरे से साप सुत्रा रखें, क्लीन रखें साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हाँ सीडियों के नीचे कूडा कच्रा कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रखते हैं तो उस वेज़े से मालक्ष्मी हम पर पसंद नहीं होती, मालक्ष्मी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है, तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे, हमारे घर की सीडिया होती है, उनकी नीची की जगा, हमेशा साप सुत्री रखे, क्लीन रखे. घड़ी, जाड़ू, गमला, इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए, वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है, आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है, तो घर में ऐसी चीजों का मोजुद होना शुब नहीं माना इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है, इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है, और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है, व्यक्ति के मन में च्रिड़शेड़ा हट होती और चोटी चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मौजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूडा कचि हैं इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते हैं क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है और अगर आपके घर में मकडी का जाला है तो इससे घर में नकारत्मक उर्जा का प्रभाव अधिक बनता है और वास्तु शास्त्र के अनु प्रवेश होता है तो मुख्यद्वार को साफ सुत्रा रखे और सदा कर रखे तो बहुत अच्छा रहेगा इसी के साथ और कुछ चीजे हैं जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते है तो दोस्तों वो चीजे नहीं रखनी चाहिए जो भगवान के फोटो या भगवान की मुर्तिया जो घर के मंदिर में हैं बस वहां तक सिमीत है अगर आपके घर के शोकेस में भी वो मुर्तिया रखी है कुछ फोटो रखे ते उन की तस्वीर या फिर कुछ ऐसी तस्वीर होती है जो देखते ही हमें समझ में आ दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोठे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते हैं तरक्की ला सकते हैं धन ला सकते हैं मा लक्षमी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाए इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन पनिवाद